एक बार एक भिक्षु ने भगवान बुद्ध से पूछा, भंते, कोई कोई बहुत अल्प साधनों में भी बड़ी बड़ी उपलब्धियाँ अर्जित कर लेता है बड़ी बड़ी सफलताएँ प्राप्त कर लेता है, लेकिन किसी के पास बहुत साधन होते हुए भी वह कुछ उपलब्ध नहीं कर पाता, कहीं सफल नहीं हो पाता, हर कदम पर निराशा हाथ लगती है। इसके पीछे क्या कारण होता है? भाग्य, नियति, प्रारब्ध, पूर्वजन्म के कर्म या कुछ और? प्रश्न सुनकर जवाब में भगवान बुद्ध ने एक कहानी सुनाई। विराट नगर में श्रुतकीर्ति नाम का एक राजा राज करता था। वह बड़ा प्रतापी और शूरवीर राजा था। उस राजा का एक प्रिय हाथी था, जिसका नाम था लौहश्रृंग। चूँकि वह राजा का प्रिय हाथी था, इसलिए उसकी विशेष रूप से देखभाल होती थी। उसे भली भांति प्रशिक्षित किया गया था। वह युद्ध कौशल में प्रवीण था, राजा उसी पर सवारी करता था। उस हाथी पर सवार होकर राजा ने बहुत से युद्धों का नेतृत्व किया था और हर युद्ध में विजय पाई थी। हाथी शत्रु की सेना को रौंद देता था। युद्धभूमि में वह शौर्य का नृत्य करता था। राजा को अपने हाथी पर बड़ा गर्व था। समय बीतने के साथ वह हाथी बूढ़ा हो गया। उसकी शक्ति क्षीण हो गई। उसे हाथीशाला में स्थायी रूप से बाँध दिया गया। अब उसकी जगह राजा नए युवा हाथी पर सवारी करने लगा। लेकिन चूँकि पहले वाला बूढ़ा हाथी राजा का प्रिय हाथी था, इसलिए अभी भी उसकी देखभाल अच्छे से होती थी। उसे नहलाया जाता था, उसका श्रृंगार होता था, सूंड, कान, दांत रंगे जाते थे। समय पर चारा और पानी दिया जाता था। जब कोई राजकीय अतिथि आता था तो उसे विशेष रूप से हाथीशाला ले जाकर वह हाथी दिखाया जाता था। उसकी युद्ध की शौर्य गाथाएँ सुनाई जाती थीं। चूँकि राजा नए युवा हाथी पर सवारी करने लगा था, इसीलिए समय बीतने के साथ धीरे धीरे पुराने बूढ़े हाथी पर से लोगों का ध्यान हटने लगा। वह उपेक्षित होने लगा। अब न उसे समय पर नहलाया जाता, न उसका रोज श्रृंगार होता, न उसे समय पर चारा और पानी मिलता। वह विवश हाथी चिंघाड़े मारता रहता। एक दिन वह बहुत ही प्यासा था। चिंघाड़ मारने पर भी जब कोई नहीं आया तो जंजीर तोड़ाकर वह हाथीशाला के बाहर चला गया। जैसे ही वह हाथीशाला के विशाल द्वार के बाहर खुले आकाश के नीचे आया, उसने अपने को बहुत ही मुक्त अनुभव किया। बहुत वर्षों के बाद उसने खुला आकाश देखा था, खुली हवा में सांस ली थी। वह बड़े तेज पगों से तालाब की ओर दौड़ चला। तालाब पर पहुँचते ही उसे अपने युवा काल की स्मृतियाँ जीवंत हो गईं। हाथी की स्मरण शक्ति बहुत तेज होती है। उसे याद आया कि वह इसी तालाब पर अक्सर आता था, उसमें जल क्रीड़ा करता था, सूंड से पानी की फुहार उछालता था, उस फुहार की बारिश में नहाता था।
युवा काल की स्मृतियों से उत्साहित हाथी लौहश्रृंग तालाब में उतर गया। प्यास को भूलकर उसका मन जल क्रीड़ा करने को हुआ। वह आगे, थोड़ा और आगे बढ़ा और ज्यों ही कुछ और आगे गया, उसने खुद को तालाब के दलदल में ढंसता महसूस किया। उसने घबराकर अपने पैर उठाने चाहे तो अपने ही भार से वह अशक्त हो गया और अंदर धंसने लगा। वह जितनी ही कोशिश करता, अपने ही भार से और भी अंदर धंसता जाता। वह चिंघाड़े मारकर चीखने लगा। उसकी चिंघाड़ें सुनकर पूरा गाँव तालाब के चारों ओर इकट्ठा हो गया। सब विवश से खड़े थे। किसी को कोई उपाय सूझ नहीं रहा था कि उसे कैसे बचाया जाए। सबके मुँह से बस एक ही आवाज़ निकल रही थी, राजा का हाथी डूब रहा है। थोड़ी ही देर में यह खबर राजा तक भी पहुँच गई। उसने तुरंत अपने मंत्रियों की सभा बुलवाई। सबसे मंत्रणा की कि डूबते हाथी को कैसे बचाया जाए। किसी को कोई उपाय नहीं सूझा। एक बुद्धिमान मंत्री ने कहा, राजन, आप सेनापति को आदेश दीजिए कि वह सेना सहित तुरंत तालाब की तरफ़ कूच करे। आगे आगे ढोल, नक्कारे, शंख, दुंदुभि, तुरही बजाते तथा भाले और तलवारें खनकाते हुए सैनिक चलें। राजा ने पूछा, मंत्री जी, इससे क्या होगा? मंत्री ने कहा, राजन, यह व्याख्या करने का समय नहीं है। आपका प्रिय हाथी डूब रहा है। आप पहले सेना को कूच करने का आदेश दीजिए। राजा के आदेशानुसार सेना की एक टुकड़ी ने तुरंत तालाब की तरफ़ कूच किया। सैनिक आगे आगे ढोल, नक्कारे, तुरही, दुंदुभे, शंख बजाते हुए भाले और तलवारें खनकाते हुए चल रहे थे। हवा में वह ध्वनियाँ गूंजने लगीं। उन ध्वनियों को सुनकर लोगों के दिलों में शौर्य जागने लगा। धमनियों में रक्त तेज़ी से दौड़ने लगा। बाजुएँ फड़कने लगीं। हवा में गूंजती वह ध्वनियाँ जैसे ही तालाब के दलदल में डूबते हाथी ने सुनी, उसके कान खड़े हो गए। उसने सोचा कि शायद हमारे राज्य पर फिर किसी दूसरे राजा ने आक्रमण कर दिया है। जैसे जैसे वह ध्वनियाँ तेज होने लगीं, सैनिक करीब आने लगे, हाथी के अंदर शौर्य जागने लगा। वह दलदल से बाहर निकलने को उतावला हो गया। वह पूरा ज़ोर लगाकर कोशिश करने लगा। थोड़ी ही देर में उसे सेना की टुकड़ी सामने से आती दिखाई देने लगी। ढोल, शंख, तुरही की ध्वनियों ने उसकी धमनियों में रक्त प्रवाह तेज कर दिया। वह सेना को घूर कर देख रहा था। तालाब से बाहर निकलकर वह सेना पर टूट पड़ने को आतुर हो गया और जैसे ही सेना तालाब के करीब आई, हाथी ने खुद को एक जोरदार हिचकोला दिया। बस तालाब के बाहर आ गया और सैनिकों की तरफ़ दौड़ पड़ा। सेना की टुकड़ी में भगदड़ मच गई। काफ़ी देर की मशक्कत के बाद शौर्य से भरे उस बूढ़े हाथी को महावत नियंत्रित कर सका।
यह कहानी सुनाकर भगवान बुद्ध ने उस भिक्षु से कहा, न भाग्य, न प्रारब्ध, न नियति, न पूर्वजन्म के कर्म व्यक्ति को सफल या असफल बनाते हैं, न साधनों की प्रचुरता या अभाव हार और जीत देती है। यह सिर्फ मनोबल है जो व्यक्ति को हराता या जिताता है, सफल और असफल बनाता है। जैसे मनोबल के जागने से मौत के दलदल में फंसा बूढ़ा हाथी फिर से जीवन पा गया।